प्रदान मंत्री की रेस में जहां पर माना जा रहा है कि एक तरफ कॉंग्रेस के ओड से राखुल गांदी है महागटवन्दा ने कोई अलान किया नहीं है लेकिन बिजेपी के लिए तो सिर्फ प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ही है और अभी आपको बदा दे इसको लेकर तमाम जानकारी लगातार आप तक पहुचाते रहेंगे कवरेश शुरू हो चुकी है छे बज़स से लगातार हम आप तक लाई पहुचाते जा रहे हैं लेकिन अब वोटिंग शुरू हो चुकी है तो सीधे आप रुख करेंगे पहले में जाऊंगी मोहित गुपता के पास मोहिता क्या कुछ तैया रही अब वोटिंग शुरू हो चुकी है मोहिता आत्तक अपास पहुचात आ के पास आउंगी लेकिन पीच इजर में हम क्या कुछ कह रहे हैं सुनेंगे इस वक्त अब शुरू करते हैं लगातार बात करेंगे किक सीच को लेकर बात करेंगे रंचना मास साथ जोड़ी हुई है रंचना आपके पास आउंगी लेकिन सबसे पहले के मिश्राजी आपके पास लोग तंत्र के इस महापर्व कि शुरूवाद का दूसरे चरण है पहले भी हमने आपसे बहुत से बाते की बहुत से बारके को समझा था जो सीटे थी उस वक्त में उस वक्त भी आठी सीटे थी उतर प्रदेश की है अब ऐसे में जो मुकाबला है रास्टरवाद न्याए और महागटवन्दा ने जो अपना जिक्र किया है उस बात को लेकर जो है जंग छिर चुकी है आज अगर बात की जाए एक वोटर के दिमाग में क्या कुछ हो सकता है क्या जहन में हो सकता है जीके नैंसी सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के तरफ से और आप सब लोगों के तरफ से सारे वीवर्स और वोटर्स को बोलना चाहूंगा कि वोट देने जाए और emotional होकर के वोट मत दीजिएगा अपना decision मत लीजिएगा rational way में सोच करके वोट दीजिएगा क्यावल यह नहीं कि हमारी जाती क्या है हमारी party क्या है संसद में आप अच्छे लोगों को भेजिए नहीं तो लगातार 5 साल तक शिकायते आती रहती है दूसरी चीज़ नैंसी अगर मैं बात करूँ आप UP की अभी बात कर रहे थे तो देखिए UP में कई चरणों में वोट हो रहे है अभी पिछले चरणों में जो वोट हुआ था और अभी जो ये 7-8 सीतों पर वोटिंग हो रही है डेफिनेटली ये जो इन लोगों ने अपना गटबंधन मताब बनाया हुआ है ये मायावती जी इन सब चीज़ों का बहुत जबरजस्त बेल्ट है यहाँ पे लगभग हराना अपकी बार जो है बड़ा मुश्किल होता है या टकर बड़े कांटे की होगी और उसके पीछे लॉजिक और रीजन है लॉजिक और रीजन यह है कि 2014 में मोदी जी ने या पीजेपी से जिसको जहां से टिकट मिला लगभग सारे कंडिडेट जीत गए तो उसके पीछे रीजन यह था कि लगातार दस साल तक जो कॉंग्रेस का था आदमी का एक मोनोटोनस नेचर वो तोड़ना चाहता है वोटर भी दस साल से एक ही चीजों से एक तरीके से जैसे उप गए थे और दस साल के बाद आदमी जैसे एकदम उप जाता है उसको एक नया विकल्प मिला अच्छी कैंपेइनिंग हुई अच्छा मैसेज वगरा बीजेपी ने दिया तो बहुत आसानी से जीत गए अपकी बार ऐसा नहीं है उस बार जो वो 57% का वोटों का फर्क पड़ा था जिसको मैं शिफ्टिंग वोटर बोलता हूँ और यही शिफ्टिंग वोटर हर बार जो है पढला जो है मतलब तराजू का कौन सा पढला भारी होगा जो आश्यार चकित कर देने वाले जो नतीजे आते हैं वो हार्डली ये 57% जो शिफ्टिंग वोटर होते हैं उनके कारण होते हैं और यही वोटर अपकी बार एक बारीकी को समझूगी क्या कुछ होगा आपकी बार इस समझना बहुत जरूरी है मतदाता अपने घर से निकला है चूंकि 7 बजे से वोटिंग शुरू होनी थी जो वोटिंग अब जारी है लेकिन 6 बजे से हमने लोगों को कतारों में देखा है कि जॉगिंग करते हुए लोग डरेकली चले गए पोलिंग बूत पर मतदान करने के लिए इसके लावा आपको बता दू दूसरे चरण के लिए जो मतदान होने है 12 राज्यों की 95 सीटों पर मतदान होने है इससे पहले 11 अप्रेल को प्रतम चरण के फर्स्ट फेस की वोटिंग हो चुकी है आपको बता दू जितना कड़ा ये मुकाबला है उतना ही दिल्चस्प है क्योंकि कई VIP उम्मीदवार मैदान में और उसके साथ ही विपक्ष एक बार इस बार एक नहीं बलकि दो हैं कॉंग्रेस और महागट बंदन तो BJP को कही न कहीं कड़ी चुनावती मिलने बाली है और VIP उम्मीदवारों की बात करूं तो हिमामालिनी राजबबर जैसे दिगज नेता इस बार मैदान में है जिनकी किसमत दाव पर लगी हुई है हिमामालिनी को पिछले दिनों हमने देखा उनके पती धरमेंद्र भी उनके लिए बोट मांगने चुना प्रचार करने पहुचे क्योंकि मधुरा में कहीं न कहीं जाट बोटों को साधने का कहीं न कहीं ये तरीका था उनका तो ये मुकाबला वाकई में नैंसी बहुत ही कड़ा और तल्चस्प होने वाला है अब एक एक सीट को आकरा बहुत जरूरी है लेकिन उससे पहले जमुकश्विय की बात करें बिहार की बात करें उत्रप्रदेश की बात करें करनाचक की बात करें तमाम जगाओं पर कॉंपेटिशन बहुत कड़ा दिखाई दे रहा है लेकिन नैसी मैंने आपको बटाया और मैं लगातार ये पिछले पान सालों से बोलता जा रहा हूँ कि जो राजनीती पहले हुआ करती थी ड्यू टू सर्टेन रीजन सर्टेन रीजन मतलब किसी पार्टी का मैं इसमें योगदान नहीं मानूँगा टेकनोलोजिकल डिवलम्मेंट जो हूँमन काइंड ने किया है साइंटिस्ट ने किया है उसके कारण बहुत बदलाव आ गया है बदलाव ऐसे आ गया है आज के 15 साल 20 साल पहले जाईए अकभार तक नहीं पहुंशते थे गाओं में और शहरों की भी मैं बात कर रहा हूँ तो लोग वहाँ पे वहाँ पे जो वोटिंग पैटरन होता था अलग होता था कॉंग्रेस के लगातार राज करने का एक कारण भी ये था कि सूचना करांती इतनी नहीं थी तो दूसरे अच्छे विकल्प क्या है ये लोगों को पता नहीं चल पाता था आज सिच्वेशन एकदम बदल गई है सूचना करांती के कारण हर वोटर के हाथ में सारी इंफॉर्मेशन रहती है और वो अपना डिसीजन जो है स्वैम लेता है पहले तो ये होता था गाओं के एक मुखिया या दो तीन बड़े लोगों ने जिसको बोल दिया इनको वोट देना है वो देना है आज क्या है एक ही फैमिली में वोट भी बटे हुए है उसके पीछे रीजन है रीजन ये है कि इंसान अपने आप में एक बड़ा अनोखा टाइप का जो हर आदमी का अपना बेक्तित तो होता है decision making process होता है और हर आदमी के पास अगर information है तो वो अपना decision जो है सोतंत्र तरीके से लेता है सबसे बड़ी सोतंत्रता अपने देश में यह आई है decision लेने की सूचना क्रांती के कारण ऐसा नहीं कि गाओं के मुख्या ने बोल दिया तो सब लोगों ने एक को ही वोट दे दिया इतनी बड़ी सोतंत्रता यानि कि जिस तरह से education का सब्ड़ा है लोग शिक्षित हो रहे हैं तो उसमें ऐसा बिल्कुल बड़ी नहीं है कि परिवार के निर्ड़ें लेते हैं एनालिसिस करते हैं वोटर्स की अपनी लाइकिंग और डिसलाइकिंग है अपने मुद्दे हैं देखिए एक यंग एज का लड़का 22 साल 23 साल का जो जूब के लिए ढूंड रहा है वो हमेशा हर पार्टी के एजेंडा में यही डूड़ेगा कि कहां से उसको जूब मिल जाए एक 40-45 साल का अधेर आदमी जिसको अपनी फैमिली का कीचन चलाना है या एक मैला तो वो यह देखेगी कि उस पार्टी कौन सी ऐसी पार्टी है जिसके एजेंडे में LPG सस्ती हो गई वो कीचन का बजट सस्ता हो जाए तो हर आदमी की प्रिफरेश क्योंकि हर आदमी के सामने जो चैलेंजेज है वो डिफरेंट है और हर आदमी अपने चैलेंजेज से कम आउट होना चाहता है उसको सॉल्व करना चाहता है और वहीं पर व्रिफरेंट लोग है वो यह सोसने के हमें पेंशन मिल जाए चाहे और जो पेंशन की लिए मैं कल एक घर गई थी एके मिश्वाजी और उस घर में मैंने ये पाया कि वो पेंशन के लिए लगातार अधिकारियों से बात कर रही है कोशिश कर रहें कि उनको पेंशन मिल जाए विद्ध वो महिला थी लगातार में उनसे पूछने के कोशिश करती रही क्या अपने अपने लोगों से बात की उन्हें कहा कि हम तो सब कुछ कर चुकी है हमें तो अब तक पेंशन भी नहीं मिली है और वो विड़ो भी थी तो ऐसे में जो समझे हम ब्यूरोक्रेट्स को जितने हमारे अधिकारी है उनमें कितनी कमी पाई जाती है अक्सर क्या आप मद्दाता इसको लेकर भी सोचेगा कि बई जमीनी जो चीजे हैं जमीनी हमारी घर की जो चीजे है क्योंकि एक मद्दाता अगर देश के बारे में सोचता है तो पहले यह भी सोच रहा है कि मेरे घर के लिए यह जो उमीदवार है क्या कुछ दे सकता है देंसी ऐसा नहीं है मेरा विचार यहां पर बड़ा मुक्तलिफ है मैं आपको बता हूँ मैंने अभी एक टर्म यूज किया था वोटरों से अपील की थी आप इमोशनल डिसीजन ले करके जो है वोट मत दीजिए कि भाई यह हमारी पर्टी है यह हमारी जात क्या है हमारी धर्म का है आप अपने यहां बेस्ट कंडिडेट को मैंने रेशनल वर्ड यूज किया था है क्या 70 साल से यही प्रॉब्लम चल रही है और देखे रिस्पॉंसिबिल्टी क्या है गौर्रमेंट ने एक सिस्टम बना है तो भी आप जो सरकार के पास सरकार को पैसे देने हैं तो आप जाइए तस्वीर है उसको भी दिखाते आते हैं कि जब भी कोई दिगज वहाँ पर पहुचता है पोलिंग वोट पर एक अच्छा मैसेज होता है यह अच्छा मैसेज होता है और देखिए एक चीज और बता दूँ खैर रजनीकान जी तो बहुत मतलब ऑनेस्ट है बाई केरेक्टर वगरह देखा जाए तो यह बहुत अच्छी चीज है लेकिन मैं यह बोलता हूँ कि दिगजों को जरूर जाना चाहिए और इनके उपर एक मोरल प्रेशर भी होता है माली जे कोई पार्टी का एक बहुत बड़ा नेता है वो खुद ही अपने उसमें वोट देने नहीं गया तो उसको हक नहीं है कि वो दूसरों को बोले या मोटिवेट करें कि आप वोट देने जाए या वोट मांगें तो यह चीजे बड़ी पॉस्टिव होती है जब दिगज लोग निकल के जाते हैं समाज के अगरणी लोग जाते हैं तो उनको देखके दूसरे लोग भी मोटिवेट होते हैं और मैं इन कदमों का समर्थन कर प्रिसाशन की पूर तरीके से लेक्शन कमिशन द्वारा पूर तयारी की गई है लेकिन कल की जो हुई बारिष से कहीं कहीं जल भराव की स्थी पैदा होई है यहां बोटर डाले जाएंगे माज जल भरा हुआ है रस्ते में बहुत ज्यादा की चीचो रखी है जिससे अब देखना चलाता है कि अब अच्छा खासा धूब निकला हुआ है दूब निकलने के बाद मौसम में जैसे जैसे रहात आएगी वैसे वैसे मद्दादाओं की फिर बढ़ती जाएगी वैसे बताते हैं अटारह है यार सब्तामन है कुश बोटर है ठीक है और तीन हजाद शब तो समाजबादी पित्यासी ने दीपक चौधरी को मेदार में उता रहा है अब देखना ये होगा कि तिकौनी मुकाबला में जीत किसके सरदर्ज करती है ठीक है यहाँ पर बिजेपी ने अपना सिटिंग अमपी जो है वो चुनावी मेदार में उता रहा फिर से वहीं पर भरो से जता आ गया है बिजेपी की ओर से किस तरह का समयकरन समझें आपर मोहित क्योंकि जनता क्या कुछ सोचके यहां की वोट टालने के लिए जाएगी पहले तो यह कहा जा रहाता कि पैराशूट कानिडेट लेकर आ गई बिजेपी लेकिन इस वक्त कुछ जो तस्वीर ह अब तो हम ऐसा नहीं कह सकते क्योंकि सतीश गौतम जो है अलीकर सीट से वो पहले भी चुनावी मैदान में जीत करा चुके हैं अब दुसरी बार भरसो चता दियान के उपर देखिए सबसे बड़ी बार जी मैं बता दूँ आपको कि सतीश गौतम जी का जतना बिरोद शेतर में हुआ है साइदी से पहले कहीं नहीं हुआ हमने वहाँ पर जाके बात भी की ती गाउंवालों से बात की ती तो निकल के सिर्फ और सिर्फ यही बात सामने आती है कि सती आसी नहीं होने चाहिए थे लेकिन अगर पूंसा यही सवाल अगर पूछा जाता है प्रजान मंत्री कौन तो उनकी जवाबत तुरंत नाम आ जाता है मोदी लेकिन चूंकि अलिगर में सारे तील लाग मुसलिम है ऐसी बोट जोगा चाल लाग है तो देखना होगा कि अगर मुसलमान बोट कहां पर बते दोता है महीं अगर बात कर रहे हम जाट बोल रहोंगी तो जाट बोल लगवा सारे तील लाग है और जहां बैस समाज का बोट है जिसमें ब्रामरबाद भी चेतर जिसको कहा जाता है वो साथ लाग बोटर है ठीक है मुहित वापिस आपके पास आँगे कि मिश्रा जी अब एक एक सीट को लेकर समझने कोशिश करेंगा अनिगर का मुकाबला सतीश गौतम और अजित बालियान महाँ पर है और वाइपर कॉंग्रेस की ओर से चौधरी विजेदन सेंग जैसा कि मुहित बता रहे है कि उन्हों मंतरी किसी को देखना है तो वो है नरिंद्र मोदी देखिए इस केस की अगर एनालिसिस की जाना तो मैंने कई बार यह बोला है अब की बार बीजेपी के लिए चैलेंज क्या है अब की बार बीजेपी के लिए चैलेंज यह है कि पिछले पान साल के चीज़ों को वो प्रू उस वक्त निगेटिव सिचुएशन कॉंग्रेस और एलाइंस के लिए थी उसका बेनिफिट नेचुरली जो है बीजेपी को मिल गया था इसलिए मैं बोल रहा था कि उस बार बीजेपी के कोई सीट पे कोई भी कहीं से भी खड़ा हुआ हो जादा तर जीत गया हो वह नेचु बहना पड़ेगा लोगों को कन्विंस करना पड़ेगा एक सहान भूत ही टाइप की जो मिल जाती है न जैसे राजिव गांदी जी को जब प्रधान मंत्री श्रीमती इंद्रा गांदी की हत्या हुई थी 84 में हुआ था इतनी बड़ी जो जीत हुई थी तो एक सहान भूत की लहर चल गई थी उस वक्त भी कॉंग्रेस से कोई भी खड़ा हुआ तो रिकॉर्ड मतलब वोटों से जीता था इस टेम लहर थी उस लहर में जो भी आता गया वो उस पानी के साथ बैता चला गया फिलाल मैं वापस आपके पास आउंगे कि मिश्रा जी मासा जो है सुदाकर सिंग जोड़ चुके हैं विज़े प्रवक्ता स्वागा ते सर एफम न्यूस पर आपका सुदाकर सिंग जी कि इस तरह से चुनावी बैदान में उत्रे हैं कड़ा मुकाबला दिखाई दे रहा है आठो सीतों पर अगर उत्र प्रदेश की विशेश कर बात करें तो सुदाकर सिंग जी आप तक आवास पहुंच रही है मेरी चलिए वापस आपके साथ जुड़ेंगी और शायद कुछ टेक्निकल एरर है उसको दूर करने की कोशी जब तक हम करते हैं यहाँ पर इस वक्त तस्वीरे जो है सामने आती जा रही है बिज़ेपी की कानिदेट ब पहुंचे हैं और तेजस भी सूरिया इस वक्त तस्वीरों में नजल आ रहे हैं और यही लोगतंद्र की खुबसूरती है कि दिन की शुरवाद जो पार्टी के युवा नेता है पार्टी के दिगच नेता हैं किसी भी पार्टी के हों वहाँ पर पहुंचते हैं और एक भी मैदान में है क्योंकि कानडिडेट एक चीज को आ करा है पिछली बार तो वह दिलाहर थी इस बार क्या कुछ सोचकर मैदान में आप लो शायद दाकर जी के पास मेरी आवाज नहीं पहुंच पारी है और जब तक उनके पास मेरी आवाज नहीं पहुंच नहीं मैं वापस रंचना का रुख करूंगी रंचना अभी कुछ अपडेट है क्या इस बीच जी नैंसी मैं आपको बलदू कि प्रधान मंतरी मोधी ने भी ट्वीट कर लोगों से अपील किया है कि वो अपने मतदान का इस्तमाल करें क्योंकि बहुत जरूरी हो जाता है जब हमारा देश मजबूत हो तो उतना ही जरूरी होता है कि हम एक मजबूत और शशक्त सरकार का ग जना जाता है हलांकि आठो सीटों पर त्रिकोणिया मुकाबला है बीजेपी वर्सिस कॉंग्रेस वर्सिस महागटवनन तो बेहदी दल्चस्प और बड़ा कड़ा मुकाबला है इसके अलावा मैं आपको बता दू महरास्ट की 10 सीटे जम्मो कश्मीर की 2 सीटे और पॉंड कारी हमाने हमने की है वो दश्यकों को बताएंगे कि क्या आखिरकार कौन-कौन सा कैनलेट किस सीट से खड़ा हो रहा है इस बीज में आपको जानकाई देदू नगीना सीट से बीजेपी की ओर से डॉक्टर यश्वन सिंग है बीजेपी की ओर से गिरिश चंद्र है कॉंग संक्या सुबा के वक्त में इभारी संक्या दिखाई दे रही है इस बीज बुलन शेयर लोक्समा सीट को बढ़कर आपको जानकाई देदू बीजेपी की ओर से डॉक्टर भोला सेंग चिनावी मैदान में बीजेपी की ओर से योगेश वर्मा है कॉंग्रेस से बंसी पहाड